हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल टेक TechEeAdda पे। फ्रेंड, ये साइंस मॉक टेस्ट का बारहवां लेक्चर है। इसके पहले आपके ग्यारह लेक्चर हो चुके हैं। आज के लेक्चर में हम आपको 22 सितंबर 2018 को जो लेवल वन का मतलब होता है Group d का पेपर आपका हुआ था, उसके अंदर पूछे गए साइंस वाले क्वेश्चन को यहाँ पे हम सॉल्व करेंगे। अगर आपको math वाली video चाहिए, N T P C C B T two की video चाहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, प्लेलिस्ट पे जाइए, वहाँ पे आपको video मिल जाएगी। अब इसके बाद चलते हैं पहले क्वेश्चन पे आपके। कार्बन द्वारा मजबूत बंध के गठन का एक कारण इसका सबसे बड़ा आकार है, छोटा आकार है, मध्यम आकार है या विशाल आकार है, यह आपसे पूछा है। तो सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए सबसे ज़्यादा श्रृंखला कौन बनाता है। सबसे ज़्यादा श्रृंखला बनाने वाला कौन सा है? आपका कार्बन है। कार्बन ऐसा क्यों कर पाता है? क्योंकि अगर कार्बन का स्ट्रक्चर आप देखोगे तो कार्बन का अगर परमाणु क्रमांक की बात करें तो छः है। अगर आप इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखोगे दो और दो और चार होता है। तो सबसे पहले न्यूक्लियस के बाहर क्या होते हैं? दो सेल, दो आपके वलय होंगे। पहले वाले में कितना हो जाएगा आपका? दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे वाले में कितना हो जाएगा? चार। अब इसके पास कितने होते हैं? चार। पूरा करने के लिए कितना चाहिए इसको? आठ चाहिए। या तो चार को दे सकता है या चार को ले सकता है। यही इसका सबसे बड़ा कारण क्या है, ये क्या बनाता है? श्रृंखला। और यहाँ पे अगर आप इसके साइज की बात करो, साइज इसका क्या होता है? बहुत छोटा होता है, जिसके कारण ये जो भी यौगिक बनाता है वो काफ़ी मजबूती के साथ उसका बॉन्डिंग हो जाता है। तो यहाँ पे इसका आकार क्या है? छोटा है। आकार छोटा क्यों है? क्योंकि आप देख सकते हो इसमें दो ही वलय हैं और इसका परमाणु क्रमांक भी कितना होता है? छः होता है। अब इसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है आपका, आधुनिक आवर्त सारणी के छठे आवर्त में कौन सा तत्व मौजूद है? फिर से हम आपको एक बार बोलेंगे, अब तक अगर आपने आवर्त सारणी वाली video नहीं देखी है तो प्लीज़ उसको जाके देख लो, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। आपका पचास से पचपन मिनट का video है, पूरा आपका कॉन्सेप्ट वहाँ से वन डे के लिए क्लियर हो जाएगा। आधुनिक आवर्त सारणी के छठे आवर्त में कौन सा तत्व मौजूद है? तो देखिए आपका छठा आवर्त, टोटल आधुनिक आवर्त सारणी में एक से लेकर अट्ठारह आपके क्या है? समूह है। वहीं एक से लेकर सात तक क्या है इसमें? आवर्त। ये होते हैं आपके आवर्त, और ऊपर क्या होता है? एक से अट्ठारह क्या होता है? समूह। अगर इंग्लिश में बात करें तो एक से लेकर अट्ठारह ग्रुप हैं। हिंदी में और, और इंग्लिश में देखा जाए इसको तो एक से लेकर सात क्या है? आवर्त को क्या कहा जाता है? पीरियड, और समूह को क्या कहा जाता है? ग्रुप। आपसे पूछा है छठे आवर्त में कितने तत्व मौजूद हैं, तो पहले आवर्त में कितने होते हैं? दो, दूसरे में होते हैं आठ, तीसरे में होते हैं आठ, चौथे में होते हैं अट्ठारह, पाँचवें में होते हैं अट्ठारह, छठे में कितने होते हैं? बत्तीस। तो छठे छठे में आपसे पूछा है कितना? बत्तीस। छठे में हो जाएगा आपका बत्तीस। वही बात करें तो आठ किस में होता है? दू, दूसरे और तीसरे में आठ होते हैं, और चौथे और पाँचवें में कितने होते हैं? अट्ठारह। तो छठे आवर्त में कितना हो जाएगा आपका? बत्तीस। आप वो video देखोगे आपको पूरा समझ में आ जाएगा। जैसे आपसे पूछ लिया ए जी चांदी किस आवर्त में है और प्लस किस समूह में है, दोनों आप कैसे निकालोगे? देखते ही आप बता दोगे ये किस आवर्त में है और किस समूह में है। तो ये सब ट्रिक हमने आपको बता दिया है, अब आप जाके वहाँ पे देख सकते हो।
देखिए फिर से आपका Periodic Table से क्वेश्चन है, मेंडलीव की आवर्त सारणी में ऊर्ध्वाधर कॉलम को क्या कहते हैं? ऊर्ध्वाधर का मतलब क्या होता है? ये जो इस तरह से लाइन स्तंभ जो होती हैं इनको क्या कहा जाता है? तो ऊर्ध्वाधर क्या होता है? इसको कहा जाता है समूह। अभी हमने आपको बताया समूह, और ये समूह हो गया। और जो इस तरह पड़ी हुई लाइन होती है इसको क्या कहा जाएगा? ये होता है आपका आवर्त। तो आवर्त क्या है? पड़ी हुई लाइन को क्या कहेंगे? आवर्त। और वर्टिकल मतलब होता है ऊर्ध्वाधर, और पड़ी हुई लाइन का हॉरिजेंटल, हॉरिजेंटल का हिंदी क्या होता है वो आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हो ताकि और भी लोग को समझ में आ जाए। तो ये हॉरिजेंटल लाइन को आवर्त कहते हैं, वर्टिकल लाइन को कहते हैं समूह। और जब मेंडलीव ने बनाया था, मेंडलीव का आवर्त सारणी किसके ऊपर है, थोड़ा एक्स्ट्रा फैक्ट भी आपको बता देते हैं। द्रव्यमान संख्या के आधार पर तत्वों का वर्गीकरण इन्होंने किया था। उस समय तक टोटल कितने 63 तत्व ही ज्ञात थे। और इस समय जो आधुनिक आवर्त सारणी है ये किसने बनाया है? ये है आपके मोजले। बार बार अगर आप सुनोगे तो आपका रिवीजन भी हो जाएगा। मोजले ने किस आधार पे बनाया है? परमाणु क्रमांक के आधार पे। अब तक कितने आपके तत्व ज्ञात हैं? 118। अब तक अगर आपसे पूछेगा 118, मेंडलीव के टाइम तक कितने थे? 63, तिरसठ। अब इसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपका इंग्लिश में है, लेकिन आप हिंदी में आपको बता देंगे। डैश दिया है, is the most abundant metal on the earth. पृथ्वी पे सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला धातु कौन सा है? मेटल का मतलब क्या होता है? धातु। तो पृथ्वी पे सबसे ज़्यादा मात्रा में पाए जाने वाला धातु कौन सा है? एल्युमिनियम। एल्युमिनियम का आपसे पूछता है अयस्क क्या होता है? एल्युमिनियम का अयस्क क्या होता है? ये अयस्क होगा आपका बॉक्साइड, बॉक्साइड, ठीक है, A L two O three into N H two O, ये होता है आपका बॉक्साइड। यहीं से आपका क्या मिलता है? एल्युमिनियम। एल्युमिनियम का अयस्क हो गया बॉक्साइड। और अगर आपसे पूछेगा तत्व, ये तो पूछा था आपसे मेटल, मेटल का मतलब क्या होता है? धातु। सर्वाधिक मात्रा में कौन सी धातु पाई जाती है? एल्युमिनियम। लेकिन आपसे पूछता है सर्वाधिक मात्रा में पृथ्वी पे कौन सा तत्व पाया जाता है, तो पहले नंबर पे आएगा आपका ऑक्सीजन। पहले नंबर पे ऑक्सीजन, ये आपका आता है 46.6% आप पाया जाता है। दूसरे नंबर पे आएगा सिलिकॉन। सिलिकॉन ये लगभग आपका 27.7% आपके पृथ्वी पे पाया जाता है। फिर तीसरे नंबर पे आया जाता है एल्युमिनियम। एल्युमिनियम आपका लगभग 8.7% के आसपास आपके पृथ्वी पे पाया जाता है। तत्व आपसे पूछेगा तो सबसे टॉप पे कौन सा होगा? ऑक्सीजन होगा। सेकंड पे होगा सिलिकॉन, और थर्ड पे क्या हो जाएगा? एल्युमिनियम। और वहीं बात करेंगे धातु, तो ऑक्सीजन सिलिकॉन कोई धातु नहीं है, तो सबसे सर्वाधिक मात्रा में कौन सी पाई जाती है? एल्युमिनियम। एल्युमिनियम आपकी एक धातु है। तो यहाँ से आप समझ गए होंगे तत्व और धातु दोनों में डिफरेंस है। अगर आपसे धातु पूछता है एल्युमिनियम, तत्व पूछेगा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के बाद सिलिकॉन, सिलिकॉन के बाद है एल्युमिनियम। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, ये भी थोड़ा क्वेश्चन हट के है आपका, एक संपीड़ित स्प्रिंग में कौन सी ऊर्जा होती है? अब तक इस टाइप के क्वेश्चन आपसे नहीं पूछे थे, ये भी क्वेश्चन आपका आ गया। संपीड़ित का मतलब क्या है? दबा हुआ स्प्रिंग। ये है आपका एक स्प्रिंग, ये है आपका एक स्प्रिंग, यहाँ पे कोई भी आपका मेटल लगा हुआ है, ये है रेस्ट में है, ये पोजीशन क्या है? रेस्ट है। स्प्रिंग कांस्टेंट इसका क्या है? के। सेकेंड वाले केस में क्या बोला है? ये किसी भी दीवार या कहीं से भी लगा हुआ है। अब सेकेंड वाले केस में क्या है, इस स्प्रिंग को दबा दिया गया है, स्प्रिंग को दबा दिया गया है। अब ये पोजीशन यहाँ हो गया, ये है इसका रेस्ट वाला पोजीशन, ठीक। अब रेस्ट वाले पोजीशन से ये कितना ऊपर है? एक्स दूरी पे। रेस्ट वाले पोजीशन से आपका ये कितना दूरी पे है? एक्स दूरी पे है। तो अब इसमें कौन सी ऊर्जा होती है? स्प्रिंग कांस्टेंट होता है के। इसके अंदर होती है आपकी स्थितिज ऊर्जा। स्थितिज ऊर्जा को इंग्लिश में क्या कहते हैं? पोटेंशियल एनर्जी। अगर आपसे पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला पूछेगा तो half into spring constant K into ये क्या है? एक्स नॉट, आप इसका नाम दे दो, एक्स नॉट का होल स्क्वायर। ये उसके अंदर की क्या होती है? पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला। और इसके अंदर कौन सी ऊर्जा होती है आपकी? स्थितिज ऊर्जा। तो हमने आपको पूरा बता दिया है किस प्रकार से इसको संपीड़ित का मतलब कि प्रेस किया जाता है। अब इसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है आपका, यहाँ पे दिया है 5.6 किलो वाट आवर, इसको आपको कन्वर्ट करना है जूल में। इस टाइप का क्वेश्चन है, और भी आ चुके हैं, वो भी हम करवा चुके हैं आपके लिए। वहाँ पे पूछा था वन किलो वाट आवर, यहाँ पे पूछा है 5.6 किलो वाट आवर को जूल में कन्वर्ट करेंगे। तो सबसे पहले हमने आपको क्या बताया था, एक वाट सेकेंड बराबर क्या होता है, एक जूल। तो सबसे पहले आपका क्या है, 5.6 किलो वाट आवर को हम किस में कन्वर्ट करते हैं, वाट और सेकेंड में, ठीक। 5.6 को आप कैसे लिख सकते हो, 5.6 इंटू किलो का क्या लिखोगे, 10 के घाते तीन इंटू आवर को सेकंड में चेंज करने के लिए क्या करना पड़ेगा, 3600 से गुणा करना पड़ेगा, ठीक। अब ये किस में हो जाएगा, वाट सेकेंड में। वाट सेकेंड को आप क्या लिख सकते हो, जूल में। तो जो भी वैल्यू आएगी अब किस में हो जाएगी, जूल में हो जाएगी। तो ये किसके बराबर हो जाएगा, एक जीरो से दशमलव आपका ख़त्म, और यहाँ पे दस के खाते तीन है, छप्पन में छत्तीस का गुणा करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस और यहाँ पे आपका दिया है दो हज़ार सोलह। छप्पन में छत्तीस का गुणा करोगे तो आपका कितना आएगा, दो हज़ार सोलह, दो हज़ार सोलह आएगा, क्योंकि बारह इंटू बारह कितना होता है, एक सौ चौवालीस। यहाँ पे छप्पन गुणे से छप्पन, थोड़ा सा अगर आप दिमाग लगाओगे तो आपका हो जाएगा, वरना आप गुणा करके भी देख सकते हो। इंटू दस के खाते कितना था, तीन, और छप्पन में हमने छत्तीस का गुणा किया है, इसका एक जीरो यहाँ पे बचा हुआ है, तो ये तीन प्लस एक कितना हो जाएगा, चार जीरो, और वाट सेकेंड को आप क्या लिख सकते हो, जूल। अब इसके बाद यहाँ पे बीस और दशमलव को यहाँ पे ले आते हैं, बीस दशमलव एक छः इंटू दस के खाते, दो अंक पे दशमलव इधर गया है तो आपका यहाँ पे कितना बढ़ जाएगा, दो ऐड हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका इतना जूल। ये है आपका ऑप्शन फर्स्ट twenty point one six into ten to power six joule. कैसे कन्वर्ट होता है पूरा हमने आपको प्रोसेस बता दिया है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका, अगला क्वेश्चन आपका बायोलॉजी से है। अमीबा में प्रजनन कैसा होता है? जो अमीबा होता है उसके अंदर का प्रजनन कैसे होता है? ये पहले एक लिंगी होता है, ठीक है, ये फिर क्या बनाएगा, ये दो पार्ट बनाता है, फिर ये क्या होता है, ये दो पार्ट क्या होते हैं, अलग-अलग हो जाते हैं, फिर दो पार्ट इस तरह होंगे, ये अलग और ये भी पार्ट क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा, ये पार्ट क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। ये क्या होता है, अमीबा में प्रजनन कैसे होता है, द्विखंडन द्वारा। तो ये हो जाता है इसका द्विखंडन, दो अलग-अलग क्या हो गए आपके, अमीबा हो गए। खंडन द्वारा इसका मतलब क्या है, कोई एक या कोई भी एक कोई भी आपका पार्ट है वो कई पार्टों में टूटता है, ठीक है, कई पार्ट में जैसे टूट गया, हर पार्ट उसका क्या बनाएगा, अलग-अलग आपका पार्ट बन जाएगा, वो सब क्या हो जाएंगे, इंडिपेंडेंट पार्ट हो जाएंगे। ये होता है खंडन। अमीबा में ऐसा नहीं होता है, ये होता है द्विखंडन। और मुकुलन द्वारा क्या होता है, जैसे आपकी खमीर हो गई, उसमें नर और मादा मिल जाते हैं और उनके ऊपर ही उनका क्या होता है, बच्चे का पोषण होता है, और जब तक ये पूर्ण विकसित नहीं होता तब तक ये इन दोनों से अलग नहीं होता है। तो दोनों मिल के एक नए जीव का आपका पोषण करते हैं। जब ये पूर्ण विकसित होता है तो ये क्या हो जाता है, अलग। ये होता है मुकुलन। और लैंगिक प्रजनन आप सबको पता है, ये मानव में होता है, नर और मादा दोनों अपना आधा आधा हिस्सा देंगे, फिफ्टी पर, फिफ्टी परसेंट योगदान, तो आपके नए जीव का उत्पत्ति होगा। ठीक, तो आपका अमीबा में कैसा हो गया, द्विखंडन प्रजनन। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आपका केमिस्ट्री से, निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक समीकरण संतुलित है। आपको सिंपल सा यहाँ चेक करना है किसका संतुलन यहाँ पे बना हुआ है। जैसे यहाँ पे है H two O two, H hydrogen दो है, ऑक्सीजन दो है, इधर मिल रहा है आपका एच टू ओ, यहाँ पे हाइड्रोजन तो दो है लेकिन ऑक्सीजन क्या था, एल एच एस में दो था लेकिन आर एच एस में ऑक्सीजन एक आ रहा है, पहला गलत हो जाएगा, यह बैलेंस नहीं है। यहाँ पे सोडियम है और आपका एच टू ओ, सोडियम एक है, सही है, ऑक्सीजन भी एक यहाँ था, यहाँ भी एक है, लेकिन यहाँ पे एच देखोगे, एच एक यहाँ पे है, एच टू यहाँ पे है, टोटल एच कितने हैं, तीन। एल एच एस में एच कितने थे, दो, आर एच एस में एच कितने आ रहे हैं, तीन, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा। यहाँ पे है मैग्नीशियम, ऑक्सीजन दो है, यहाँ मैग्नीशियम एक है, सही है, ऑक्सीजन यहाँ पे एक है, इधर क्या है दो, ये भी आपका गलत हो जाएगा। यहाँ पे टू, दो मैग्नीशियम है प्लस ओ टू है, यहाँ पे दो मैग्नीशियम प्लस दो लगा है क्या ओ, यहाँ पे दो मैग्नीशियम भी हैं, दो ऑक्सीजन भी हैं, तो ये वाला रासायनिक अभिक्रिया आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। तो ये आपका समीकरण क्या है, संतुलित है, ठीक, बैलेंस इक्वेशन है, ऑप्शन फोर आपका। अब इसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन पे।
अगला क्वेश्चन आपका फिजिक्स फिजिक्स वाला है और ये काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है। फिर यहाँ पे इंग्लिश में है, लेकिन आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, हिंदी में हम आपको पूरा एक्सप्लेन करेंगे। यहाँ पे है, a ball is throw vertically upward with the velocity of twenty millimetre per second. After three second the magnitude of its displacement is, take g बराबर कितना है, टेन मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर। तो यहाँ पे आपको कहा गया है एक बाल को वर्टिकली का मतलब क्या, ऊर्ध्वाधर, ऊपर की ओर फेंका गया है, जिसकी वेलोसिटी आपको दे रखी है बीस मीटर पर सेकेंड, और तीन सेकेंड बाद आपको उसका बॉल का एग्जैक्ट पोजीशन फाइंड करना है, ज़मीन से कितने ऊपर आपका बॉल है, कितने सेकंड में, तीन सेकंड में। आप सबको पता होगा गति का यहाँ देखिए तीनों नियम का उपयोग होगा। गति का पह, पहला नियम क्या होता है, v बराबर u plus A T. Second वाला क्या होता है, v स्क्वायर बराबर कितना होता है, u square plus two A S, ठीक। थर्ड वाले में क्या होता है, s बराबर क्या होता है, u t plus half A T square, ठीक है। तीनों इक्वेशन हो गए। देखिए यहाँ पे तीनों का यूज होगा। सबसे पहले आपसे कह क्या रहा है, एक आपके पास बॉल है, बॉल को आपने फेंका क्या है ऊपर, आपकी वेलोसिटी दे रखी है कितना, बीस मीटर पर सेकेंड, और आपका जो जी लग रहा है वो क्या लग रहा है, नीचे की ओर लग रहा है, वो कितना है, दस मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर। जो गुरुत्वीय त्वरण लग रहा है वो बॉल पे नीचे की ओर लगेगा। तो सबसे पहले हम फाइंड करेंगे बॉल अपने कितने समय में अपने टॉप पे पहुंच जाएगी, बॉल कितने समय में अपने टॉप पे पहुंचेगी। जब वो टॉप पे पहुंचती है तो उसकी वेलोसिटी फाइनल वाली कितनी हो जाती है, जीरो। जब भी बॉल अपने सबसे टॉप पे पहुंच जाएगी नीचे से अपने टॉप पे, तो उसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जीरो। वहाँ पे रुकती है, फिर उसके बाद क्या होती है, नीचे आती है। तो सबसे पहले रुकी है तो वेलोसिटी जीरो हो गया। अब जीरो हो गया है तो सारे इक्वेशन में आप जीरो करके यहाँ से फाइंड करोगे सबसे पहले कितने समय में पहुंची है। तो पहला इक्वेशन में अगर आप जीरो करोगे v को, तो यहाँ से आपका हो जाएगा, टाइम निकल जाएगा कितने समय में वो अपने टॉप पे पहुँच रही है। तो यहाँ पे आपका u कितना दिया है, बीस प्लस a आपका है दस इंटू टी। यहाँ से टाइम आपका आ जा रहा है कितना, बीस बटे दस कितना हो जाएगा, दो सेकेंड। तो दो सेकेंड में वो क्या पहुँचा रही है, अपने टॉप पे पहुँच रही है। आपसे तीन सेकेंड में पूछा है, इसका मतलब क्या है, सबसे पहले तो दो सेकंड में वो टॉप पे पहुंच गई है, यहाँ से यहाँ तक पहुंचने में कितना लग रहा है, दो सेकंड, ये है टॉप। फिर इसके बाद आपको पूछ रहा है तीन सेकंड, तो बॉल वहाँ खड़ी तो रहेगी नहीं, फिर वो अगले सेकंड में क्या होगा, नीचे की ओर आएगी। तो अगले एक सेकंड में कितनी दूरी तय करेगी, यही आपको फाइंड करना है। फिर आपसे पूछा है नीचे से डिस्प्लेसमेंट, यहाँ से आपकी दूरी को निकालना है, ये वाली दूरी को। तो थोड़ा क्वेश्चन लेंदी है, लेकिन पूरे अच्छे से हम समझाएंगे, पूरा आप इसको समझिए। तो यहाँ सबसे पहले आपने समय निकाल लिया। अब इसके बाद हम फाइंड करते हैं टोटल ऊंचाई कितनी तय करेगा। ऊंचाई तय करने के लिए गति का सेकंड नियम पकड़िए। देखिए सब आप गति के नियम से ही सारा क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है। गति के सेकंड नियम में v को रख दो आप जीरो, ये v को जीरो रख के हम दो चीज़ें निकाल लेते हैं, पहला समय और दूसरा कितनी ऊंचाई है उसकी। यहाँ पे u कितना है आपका 20 का स्क्वायर प्लस टू ए कितना है आपका 10 इंटू एस, तो मैक्सिमम दूरी कितना है x, ये हो जाएगा 400, 400 बटे कितना 20, 400 बटे 20 कितना हो जाएगा 20 मीटर। ऊंचाई कितना है उसकी 20 मीटर। कितना समय में पहुंच रहा है टोटल टॉप पे 2 सेकेंड में, ऊंचाई कितनी है टोटल 20। अब आपसे पूछा है 3 सेकेंड बाद उसकी स्थिति क्या होगी। तो पहला कंडीशन ये था दो, दो सेकेंड में तो क्या टॉप पे पहुंच गया है। अब अगले 1 सेकेंड में क्या होगा, जब टॉप पे पहुंचता है तो फिर उसके बाद क्या होगा, ऊपर से नीचे आएगा। जब ऊपर से नीचे आएगा तो ऊपर से नीचे आने में प्रारंभिक स्थिति इसकी क्या होती है, जीरो। जैसे ही कोई चीज़ टॉप पे पहुंचता है तो वहाँ पे थोड़ा देर वो विराम करेगा, विराम करने के बाद फिर क्या आता है नीचे की ओर। तो अब उसकी प्रारंभिक वेग कितनी हो गई, जीरो। अब उसके बाद वो नीचे की ओर आ रहा है, नीचे की ओर आने में कितना दूरी तय करेगा एक सेकेंड में, ये आपको फाइंड करने के लिए गति का तीसरा नियम पकड़िए। यहाँ पे एस आप निकाल लोगे, एस कितना हो जाएगा, यू कितना है प्रारंभिक वेग zero plus half into A कितना है। अब आपका सिर्फ एक ही चीज़ काम कर रहा है उस पर, वो क्या है गुरुत्वीय त्वरण। गुरुत्वीय त्वरण का मान कितना दे रखा है आपको 10 इंटू कितने समय में निकालना है बचे हुए 3 सेकंड था, 2 सेकंड में तो ऊपर पे पहुंचता है, फिर अगले 1 सेकंड में क्या नीचे की ओर आ रहा है, 1 का स्क्वायर कर दो। ठीक, यहाँ से एस की वैल्यू कितनी आ जाएगी दस बटे दो, दस बटे दो का मतलब कितना है 5 मीटर। टोटल दूरी कितनी थी आपकी 20 मीटर। ठीक, टोटल दूरी है आपकी 20 मीटर। 2 सेकंड में टॉप पे पहुंचा है, फिर अगले 1 सेकंड में कितना कवर किया है ऊपर से लेके 5 मीटर। आपसे पूछा है डिस्प्लेसमेंट, तो ज़मीन से इसकी दूरी कितनी हो जाएगी, ज़मीन से इसकी दूरी कितनी हो जाएगी 20 माइनस पाँच, ये हो जाएगा आपका 15 मीटर। ये हो गया आपका 15 मीटर। ऑप्शन 2 आपका राइट हो जाएगा। इस क्वेश्चन को करने से आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। ज़रूरी नहीं है कि ऐसा ही क्वेश्चन आए, इससे इजी भी क्वेश्चन आएगा, लेकिन एक बार आप क्वेश्चन को पूरे ढंग से कर लेते हो तो अगर आपको इजी क्वेश्चन भी आता है तो आपका वहाँ से सॉल्व, सॉल्व हो जाएगा। तो हमने पूरा आपको एक एक कॉन्सेप्ट बताया है, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा होगा दोबारा से वीडियो को एक बार सुन लेना, आपका पूरा कॉन्सेप्ट यहाँ से क्लियर हो जाएगा। तो आप यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन 2 आपका पंद्रह मिनट, पंद्रह मीटर राइट हो जाएगा। अब इसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन भी आपका फिजिक्स से है। यहाँ पे आपको दिया है the work done is increase the velocity of car of 800 K G from 5 metre per second to 10 metre per second. दस, अ, पाँच मीटर पर सेकंड से 10 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी बढ़ानी है आपको किसी कार की, उसकी आपको द्रव्यमान दे रखी हुई है।
जिसका आपको वेट दिया हुआ है 800 केजी, और आपसे पूछा है कितना कार्य करना पड़ेगा। कार्य किसमें होता है? जूल में होता है। बल गुणे विस्थापन, काल कार्य का जो यूनिट होता है वो क्या होता है? जूल होता है। तो सबसे पहले मेरी ऊर्जा कितनी थी, ऊर्जा में परिवर्तन हम यहाँ पे देखते हैं, जितना परिवर्तन होगा वही हमने एक्सटर्नल ऊर्जा उसको दिया है। तो सबसे पहले वो ऊर्जा उसकी क्या थी, हाफ एम वी स्क्वायर। क्यों? क्योंकि ये गतिज है, गति कर रही है। सेकंड वाले केस में क्या हो जाएगा, half into M V two square. दोनों के बीच का डिफरेंस ही क्या होता है, उतनी हमने ऊर्जा दी है, तभी उसकी ऊर्जा जो पहले ई वन थी अब ये क्या हो गई है, ई टू हो गई है। ठीक, यही आपको फाइंड करना है, ई वन और ई टू के बीच का डिफरेंस कितना है, वही हमने वर्क डन किया है। तो यहाँ पे फाइंड करते हैं हाफ, दोनों केस में आपका एम क्या है, फिक्स है, एम को आप बाहर कॉमन ले लो, V V two minus V one, ठीक, V two square minus V one square, half into आपका ये एम कितना है, आठ सौ के जी, वी टू कितना है आपका दस, दस का स्क्वायर कितना होता है सौ, और पाँच का स्क्वायर कितना होगा पच्चीस, सौ माइनस पच्चीस कितना हो जाएगा सेवेंटी फाइव, और दो से काटोगे तो ये कितना हो जाएगा आपका चार सौ। ये आपका पचहत्तर में चार का गुणा करोगे तो कितना होगा तीन सौ, और दो जीरो और है, इतना जूल है। तो ये हो गया आपका तीस हज़ार जूल। तीस हज़ार जूल को आप कैसे लिख सकते हो, तीस किलो जूल। ये आपका ऑप्शन फर्स्ट क्या है, तीस किलो जूल आपको वर्क डन करना पड़ा है, तब उसका एनर्जी ई वन से क्या हो गया है, ई टू हो गया है। तो गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा यही होती है। इसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपका बायोलॉजी का हो गया है। ये हम आपको तीन बार बता चुके हैं। जितने भी आपके सरीसृप होते हैं और उभयचर होते हैं, सरीसृप प्लस उभयचर, सरीसृप आपके रेंग के चलने वाले जानवर, उभयचर मतलब जो पानी और बाहर दोनों जगह पे सर्वाइव कर लेते हैं। सब में कितने होते हैं, तीन कक्षाएं। इनके हृदय में कितनी कक्षाएं होती हैं, तीन कक्षाएं होती हैं। बाकी जितने भी आपके जलीय जीव हैं, जलीय जीव मतलब मछली जितनी भी हैं, इनमें कितनी कक्षाएं होती हैं, इनमें दो चैम्बर होता है। इनके हृदय में दो चैम्बर होता है। इनका एक अपवाद कौन सा है, व्हेल मछली, जो कि एक स्तनधारी है। और जितने भी आपके स्तनधारी होते हैं मनुष्य को लेके, सबके अंदर कितनी कक्षाएं होती हैं, चार कक्षाएं। तो स्तनधारियों में चार कक्षाएं होती हैं। ये हो गया आपका स्तनधारी। और आपके जितने भी जलीय जीव हैं, जैसे मछली हो गया, सब में दो कक्षाएं होती हैं। जितने भी आपके सरीसृप और उभयचर, एक इसका अपवाद कौन सा है, आपका मगरमच्छ, इनमें क्या होते हैं, तीन कक्षाएं। तो अधिकांशतः सरीसृप में कितने हो जाएंगे, तीन कक्षा आपके हो जाएंगे हृदय में। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्तिगत तंत्रिका कोशिका तक लंबी हो सकती है। जो भी आपकी तंत्रिका होती है, जैसे आपके शरीर के अंदर दो तंत्रिका तंत्र होती हैं, एक तो होती है सेंट्रल सी एन एस और इसी से जुड़ी हुई जो तंत्रिका तंत्र होती हैं जो आपके शरीर के बाकी नसों को जोड़ती हैं, वो हो जाती है पी एन एस। ठीक है, परिसिर्प कुछ करके है इसका नाम। एक तो सी एन एस, इसके अंदर आपका मस्तिष्क प्लस आपकी रीढ़ की हड्डी दोनों इसमें ऐड होती हैं। मस्तिष्क और रीढ़ की हड्डी को जो कंट्रोल करती है वो हो गई आपकी सेंट्रल, और बाकी जो भी आपके जैसे हाथ हो गया, पैर हो गया और जितने भी आपके एलिमेंट हैं, इनमें भी दो टाइप का होता है। एक तो होता है ऐच्छिक और एक होता है जो जैसे आप हाथ को अपने हिसाब से ऊपर नीचे कर सकते हो, लेकिन आप हृदय को ये नहीं कह सकते हो कि पंप दो मिनट बाद करना, दो मिनट बाद कर, वो आपके ऊपर कंट्रोल नहीं होता है, उसको कहते हैं अनैच्छिक। ऐच्छिक और अनैच्छिक दो क्रियाएं होती हैं, ये भी आपके तंत्रिका तंत्र का ही पार्ट होती है। जैसे आपको टॉयलेट लगती है तो आप अपने टॉयलेट को कंट्रोल कर सकते हो जब तक कि आप वॉशरूम में ना जाओ, तो ये भी आप तंत्रिका तंत्र के माध्यम से ही कंट्रोल करते हो। तो टोटल ये कितनी इसकी लंबाई हो सकती है, टोटल लंबाई इसकी कितनी हो सकती है, सौ सेंटीमीटर, यहाँ पे हो जाएगा सौ सेंटीमीटर, सौ सेंटीमीटर तक ये फैली हो सकती है। बाकी हम आपको तंत्रिका तंत्र के बारे में भी थोड़ा बहुत बता दिए हैं। अब ये बायोलॉजी का क्वेश्चन है, उतना ज़्यादा तो हम एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे, लेकिन जितना हमें आता है उतना हमें आपको एक्सप्लेन कर दिया। अब इसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। लिटमस विलयन से निष्कासित किया जा सकता है। लिटमस विलयन आपका लाइकेन से निष्कासित किया जा सकता है। लाइकेन होता है, लाइकेन आपने पार्क भी सुना होगा उत्तराखंड में, ये आपके वायुमंडल में प्रदूषण के स्तर को बताता है लाइकेन पार्क। अब ये लाइकेन होता क्या है, देखिए बेसिकली आपका क्या होता है, अम्ल हो गया। एक बिलियन आपका अम्ल का है या क्षार का है, इसका हम पता कैसे लगाएंगे। सबसे पहले देखो दो बिलियन है आपके पास, ठीक है, आपको पता करना है कौन सा अम्ल है और कौन सा क्या है क्षार, बेस। तो इसको कैसे पता करते हैं, अगर हम अम्ल में, अगर हम एक नीला लिटमस पेपर इसमें जैसे ही डालते हैं, ये है आपका ब्लू, तो नीला लिटमस पेपर अगर मेरा लाल हो जाता है, ये वाला पार्ट जो है आपका जितना भाग डूबा रहता है ये आपका अगर रेड हो गया, ये आपका क्या हो जाता है एसिड, मतलब कि वो विलयन कैसा है, अम्लीय विलयन है। अगर वही मेरा ये है आपका लाल, लाल को रेड से दिखा देते हैं, लाल लिटमस पेपर अगर आप किसी विलयन में डालते हो और जितना भाग उसका भीगता है वो आपका क्या हो जाता है, ब्लू हो जाता है।
नीला हो जाएगा, वो विलयन कैसा होता है, क्षारीय होता है। अगर आप लाल लिटमस को अम्ल में डालोगे तो उसके रंग में कोई परिवर्तन नहीं होगा। उसी तरह से नीला वाला बेस में डालोगे, क्षार में डालोगे तो उसके रंग में कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो लिटमस पेपर की सहायता से हम ज्ञात करते हैं कि अम्ल क्या है, क्षार क्या है, जो विलयन है वो अम्ल है कि क्षार है। आपसे ये भी पूछता है, जैसे कि आपने लाल लिटमस पेपर डाल दिया है और उसका रंग क्या हो गया है, नीला हो गया है, विलयन कैसा है, क्षारीय है। आपसे पूछेगा नीला लिटमस पेपर को अम्ल में डालने पे क्या होता है, वो लाल हो जाता है, वो आपके लिए ईजी हो जाएगा। लेकिन आपसे अगर ये पूछता है आपका नीला लिटमस पेपर है, एक विलयन में डाल दिया गया, उसका रंग क्या हो गया, लाल, तो विलयन क्या है, अम्लीय है कि क्षारीय है या उदासीन है। तो इस टाइप से भी आपके क्वेश्चन आते हैं, पूरा हमने आपको बता दिया है, ठीक है। ब्लू वाला डालोगे अम्ल में तो वो क्या हो जाएगा, रेड। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक ऊर्ध्वपातन पदार्थ नहीं है। ऊर्ध्वपातन का मतलब क्या होता है, अगर कोई भी चीज़ सॉलिड है, सॉलिड से वो लिक्विड में नहीं चेंज होता है, ये लिक्विड वाली अवस्था जो होती है वो नहीं लेगा, बल्कि सीधे सॉलिड से वो क्या बन जाता है, गैस। यही होता है आपका ऊर्ध्वपातन। ये आपका कपूर हो गया, अमोनिया क्लोराइड और नेफ्थलीन, ये तीनों क्या होते हैं, सीधे सॉलिड से क्या बन जाते हैं, गैस बन जाते हैं। वहीं बात करें सोडियम सल्फेट, सोडियम सल्फेट में ये प्रॉपर्टी देखने को नहीं मिलती है कि वो सीधे सॉलिड से गैस बन जाए, बाकी तीनों में क्या होता है, ये प्रॉपर्टी मिलती है। तो सोडियम सल्फेट आपका राइट आंसर हो जाएगा, यहाँ पूछा है नहीं है, तो आपका ऑप्शन फर्स्ट आपका राइट हो जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर भी कर देना। चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लेना। Thank you for watching this video. और अपने सजेशन भी आप दे सकते हो।